नमस्कार सभी प्यारे छात्रों को। तो एमपी बोर्ड की फाइनल जो परीक्षाएँ जब से स्थगित हुई हैं तभी से लेकर छात्र परेशान हैं कि आखिर उनकी जो फाइनल परीक्षा है वो कब तक ली जाएंगी या फिर करेक्ट डेट क्या है, तो या फिर जनरल प्रमोशन छात्रों को दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा। आखिर सरकार क्यों जनरल प्रमोशन छात्रों को नहीं देना चाहती है, तो इसी को लेकर हम डिस्कस करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से अवश्य देखिएगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और एजुकेशन से संबंधित वीडियो पाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस अवश्य करें, जिससे क्या होगा आने वाली और भी एजुकेशन से संबंधित वीडियो आप तक पहुंच सकेंगे। तो दोस्तों, आप सभी छात्रों को पता होगा कि लगातार कोरोना संक्रमण के फैलने के कारण जो आपकी क्लास टेंथ और class 12th की 30 अप्रैल 1 मई से परीक्षाएं शुरू होने वाली थी, उनको एक महीने तक स्थगित कर दिया है। बोर्ड ने इसके संबंध में नोटिफिकेशन भी जारी किया है, जो आप डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उसे देख सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत से छात्र ऐसा भी चाह रहे होंगे कि उनको जनरल प्रमोशन दिया जाए और कुछ छात्र ऐसे भी होंगे जो चाहते होंगे कि एग्ज़ाम होने चाहिए। तो सभी की अप अपनी राय होती है और अप अपना माइंडसेट अलग होता है। तो आप हमें कमेंट में अवश्य बताएं, आप जनरल प्रमोशन चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि आपकी परीक्षाएं होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ कि आपको सरकार आपको जनरल प्रमोशन क्यों नहीं देना चाहती है। तो फाइनली जो सरकार है वो जनरल प्रमोशन इसलिए
हेलो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, घबराइए नहीं, सबका सॉल्यूशन है डाउटनेट। बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो बस उस क्वेश्चन को आपको फोटो लेना है और क्वेश्चन को क्रॉप करना है। पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, UP, Bihar, Maharashtra, Rajasthan, MP या किसी और बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE, NEET या छठी से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब मिलेगा आपको Doubtnut App पर। या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनेट पर। साथ ही आप Doubtnut App पर पढ़िए Kota की बेस्ट फैकल्टी जैसे GB sir, NJ sir, Akansha ma'am, Prince sir जैसे टॉप टीचर्स से। यानी अब पूरी पढ़ाई होगी Doubtnut App पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे Doubtnut App पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और Doubtnut App इंस्टॉल कीजिए।
इसलिए नहीं देना चाहती है क्योंकि सरकार चाहती है कि जो छात्रों का भविष्य अंधकार में न जाए, क्योंकि जब तक हम किसी चीज़ को पाने के लिए मेहनत नहीं करते हैं जब तक हमें सफलता नहीं मिलती है उस चीज़ में। इसलिए अगर आप अभी एग्ज़ाम से हार जाओगे देने से, आप सोचोगे कि हम फ्री में यानी कि बिना एग्ज़ाम दिए पास हो जाएं, तो आप अपनी लाइफ में असफल, असफलता का आपको सामना करना पड़ेगा।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल प्रमोशन न देने के संबंध में भी यहाँ पर एक लेटेस्ट न्यूज़ निकली है, जिसे आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। मंत्री इंदर सिंह परमार ने कहा है कि छात्रों को जनरल प्रमोशन दिए जाने से परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जनरल प्रमोशन के बाद छात्रों को स्कूल या कॉलेज में एडमिशन देने में, लेने में परेशानी उठानी पड़ती है। तो यहाँ पर आपको जनरल प्रमोशन दिया जाएगा तो इससे आपका जो भविष्य है अंधकार में जाएगा, तो आपको कई सारी अपने करियर में प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। इसलिए सरकार चाहती है कि आपको जनरल प्रमोशन ना मिले, क्योंकि आपको थोड़ा सा अच्छा लग रहा होगा क्योंकि आप बिना एग्ज़ाम के पास हो जाएंगे, लेकिन जो आपके आप दूर का सोचिए, आपके करियर का सोचिए कि आपको जो प्रॉब्लम का सामना आपको करना पड़ेगा अगर आपको जनरल प्रमोशन मिल, मिलता है, बिना परीक्षा दिए आप पास होते हैं। लेकिन यहाँ पर सरकार चाहती है कि आपकी जो परीक्षा है सेफ हों, क्योंकि जब अभी कोरोना संक्रमण चल रहा है तो इससे बचाव के लिए जो आपकी परीक्षाएं स्थगित की हैं, जिससे आपको किसी भी प्रकार की छात्रों को परेशानी का सामना न करना पड़े और आपकी जो परीक्षाएं हैं वो ली जाएंगी। चाहे आपकी जो जिस प्रकार से जो क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ की परीक्षाएं ली गई हैं ओपन बुक पद्धति से, तो इसी प्रकार से कुछ आइडिया निकाल कर आपकी भी परीक्षाएं कराने की सरकार की योजना है। तो दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में आप अवश्य बताइए कि आप क्या चाहते हैं, आप जनरल प्रमोशन चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि आपकी परीक्षाएं होनी चाहिए। तो छात्रों आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक अवश्य करिएगा। अगर आपको अच्छी नहीं लगी तो आप चाहो तो डिसलाइक भी कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है। और अगर हो सके तो इस वीडियो को शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, लेकिन अपना ओपिनियन ज़रूर दें।